दोस्तों आज इस वीडियो में हम IMDb कैसे मूवीज को रेट करता है, बुकमाईशो की रेटिंग, रोटन टोमेटोस के रिव्यूज और रेटिंग, उसके साथ ही प्रोपेशनल क्रिटिक्स के रिव्यूज और रेटिंग, जो लोग एक्चुल रेटिंग देने की बजाए, किसी फिल्म के रेटिंग को बदलने में रुची रखते हैं, ऐसे वोट स्टफिंग के परयासों को खत्म करने के लिए या कम करने के लिए, raw data पर अलगलग प्रकार के filters को apply किया जाता है अब इसकी method या विधी क्या है इसका खुलासा वो नहीं करते हैं ताकि इसे कोई प्रभावित ना कर सके और इसलिए result ज्यादा 60 काते हैं अब ये IMDb का कहना है लेकिन कुल मिलाकर users के votes का average और number of votes ये दो सबसे महत पुर्ण factors घटक होते हैं ये rating निकालने के लिए अब देखिए कोई भी IMDb का registered user किसी भी film को या किसी भी web series को वहाँ जाकर rate कर सकता है इसके लिए आपको बस IMDb के website पर जाकर अपने facebook या फिर google account के साथ में यहाँ पर login करना है और इसके बाद में आप किसी भी film को या web series को वहाँ जाकर rate कर सकते हैं अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि यह जितने भी users IMDb पर rate करते हैं किसी भी film को या web series को क्या वो सभी के सभी निश्पक्षो कर voting देते हैं क्या उन में से कुछ लोग किसी film या web series से जुड़े वही लोग नहीं होते होंगे क्या उन में से कुछ लोग किसी actor, actress or film director के fan नहीं होते होंगे बिल्कुल होते हैं अब आप जब Hairmate Sejal की IMDb की rating देखिए 5.5 out of 10 stars की मतलब seriously, really Rotten Tomatoes पर जब Hairmate Sejal को 17% की rating है अब Rotten Tomatoes के बारे में भी हम बाद में बात करने वाले हैं लेकिन एक overall मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या जो rating देते हैं वो सभी निश्पक शोकर voting देते हैं मुझे ऐसा नहीं लगता है अगर आप IMDb पर जाकर जब Hairmate Sejal की reviews पढ़ेंगे न वहाँ पर shut up haters इसके अलावा जब Hairmate Sejal आज तक की Bollywood की बनी हुई सबसे best classic rom-com है classic romantic film है इस प्रकार के reviews वहाँ पर दिये गए हैं और 10 out of 10 stars देने वाले ज़्यादा तर reviews आपको वहाँ पर पढ़ने को मिलेंगे मतलब seriously अगर आप किसी actor, actress या director के fan है तो क्या बस 10 out of 10 stars ही देना है उससे कम कुछ दे ही नहीं सकते इसलिए जो real rating देते हैं न 2 out of 10 stars 3 out of 10 stars उनकी rating वहाँ पर कोई माइन ही नहीं रखती क्योंकि इस प्रकार के fans या किसी actor, actress, actress या फिर दिरेक्टर के ये fans वहाँ पर जाकर सीधे 10 out of 10 stars दे देते हैं और सबसे बड़ी बात लगबग केवल 14,000 लोगों ने IMDb पर जब हेरिमेट सेजल को rate किया है यानि 130 करोड की आबादी वाले देश में से केवल 14,000 लोगों ने वहाँ पर उस film को rate किया है तो क्या इसके आधार पर आप उस rating को real मान सकते हैं इससे ज़्यदा लोगों ने rate तो Book My Show के app पर किया है जब हेरिमेट सेजल को करीबा 99,000 लोगों ने वहाँ पर वोट किया है इस film को अब चिलिए Book My Show के बारे में बात करते हैं अब हम जब हेरिमेट सेजल की बात करें तो उसी के बारे में हम आगे बात करते हैं 23,000 लोगों ने 5 out of 5 stars दिये हैं Book My Show पर जब हेरिमेट सेजल को 5 out of 5 stars 23,000 लोगों ने उसके अलावा देखिए 36,000 लोगों ने इस film को 1 star दिया है Book My Show पर फिर भी 52% की रेटिंग मिली है इसे Book My Show पर अब इसके फीची की वज़ा यह है कि वहाँ पर यह जो users की रेटिंग होती है उसका average और उसके साथ ही जो critics की रेटिंग होती है उसका average और इन दोनों को calculate करके फिर यह 52% की रेटिंग वहाँ पर निकाली जाती है लेकिन देखिए यहाँ पर रेटिंग देने वाले जोगी लोग हमें देखते हैं वो बिल्कुल extreme होते हैं जो fans होते हैं वो सिधे 5 out of 5 stars या फिर 10 out of 10 stars दे देते हैं क्योंकि वो उनके star की film है वो जिससे follow करते हैं जिससे मानते हैं उसकी film है इसलिए इससे कमबूद दे ही नहीं सकते हैं 5 out of 5 या फिर 10 out of 10 या फिर दूसरे होते हैं hitters उन्हें कोई मतलब नहीं होता फिल्म अच्छी हो कितने भी अच्छी हो कुछ भी हो 2.5, 3.5 ये उन्हें दिखता हैं सीधे 1 star क्योंकि वो hit करते हैं किसी star से इसलिए वो सीधे जाकर के 1 star rating दे देते हैं तो क्या ऐसी rating से आप किसी film को judge कर सकते हैं क्या इससे आप तय कर सकते हैं कि मुझे ये film देखनी है या नहीं देखनी है और ऐसे किसी भी website पर अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर neutral होकर vote देने वालों की संख्या बहुत कम होती है आप उकमाई शोपर किसी भी film की rating उठा कर देख लेजिए जो neutral होकर voting देते हैं 2.5, 3.5 या फिर 2 out of 5 stars ऐसे लोगों की संख्या बहुत जाला कम होती है 5% तक नहीं होती जो लोग 5 out of 5 stars देते हैं उनसे 5-10% भी इन लोगों की संख्या नहीं होती जो real में neutral होकर एकदम निश्पक शोकर rating देते हैं ऐसे लोग बहुत कम होते हैं इसलिए उनकी voting कोई माइने ही नहीं रखती है वहाँ पर और यह बात के वह फैंस और रिटर्स की नहीं है फिल्म के प्रमोशन से और फिल्म से जुड़वे लोग भी इसमें होते हैं कम से कम मुझे तो ऐसा लगता है मैं किसी और के बारे में नहीं कह रहा हूँ अब देखिए किसी की फिल्म या फिर web series release हो रही है तो वो ये तो नहीं चाहेगा ना कि उसकी फिल्म को या web series को कही पर कम rating मिले तो obviously ये लोग भी तो rate करते ही होंगे किसी फिल्म को कम से कम मुझे तो ऐसा लगता है मैंने कई बार observe किया है अब देखिए Google ने भी एक review का अलग से tab दिया है वहाँ पर भी आप Google की users की rating पर reviews पढ़ सकते है मैंने कई बार देखा है कि ऐसे अलग-अलग platforms पर same reviews हमें पढ़ने को मिलते हैं बस थोड़े से शब्द दर उदर किये होते हैं तो कई बार तो same to same reviews हमें अलग-अलग platform पर पढ़ने को मिलते हैं तो देखे किस प्रकार से किसी फिल्म को अच्छा दिखाने के लिए audience को manipulate किया जाता है ये भी एक फिल्म के promotion का हिस्सा होता ही होगा अब ये हर किसी के सोचने की बात है कम से कम मैंने जो observe किया है उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ अब हम बात करते हैं Rotten Tomatoes के बारे में वीरिदी वेडिंग को IMDB पर 2.8 आउट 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 आप 10 स्टार्स की रेटिंग है 2.8 आउट और वीरिदी वेडिंग को ही Rotten Tomatoes पर 71 परसेंट की रेटिंग है मतलब आपको विश्वास होगा 71 परसेंट वीरिदी वेडिंग को अब देखिए Rotten Tomatoes पर जो Professional Critics होते हैं उनके Reviews रेटिंग के आधार पर इस Final Rating को कल्कुलेट किया जाता है उसके आधार पर इसे शो किया जाता है अब आज इस वीडियो में हम केवल भारतिय फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए बाहर के Critics के बारे में हम यहाँ पर बात नहीं करेंगे लेकिन जहां तक बात है भारतिय प्रोपेशनल क्रिटिक्स की तो वो कितने निश्पक्ष यह आपको बताने की ज़रूरत नहीं है इस साल की सबसे बढ़िया फिल्म परमानु दे स्टोरी आप पोकरन इस फिल्म को नैशनलिस्टिक जंगोईजम यह नाम देकर हमारे यहां के प्रोपेशनल क्रिटिक्स ने 1.5 आट आफ 5 स्टार्स की रेटिंग दी जादा तर क्रिटिक्स की रेटिंग आप पढ़ सकते हैं 1.5 या 2 आट आफ 5 स्टार्स की रेटिंग हमारे यहां के प्रोपेशनल क्रिटिक्स ने परमानु को दी मतलब यह क्या होता है भई अगर कोई फिल्म आपके आइडियोलोजी को सूट नहीं करती है तो क्या आप उसे तुरंत निगेटिव रिव्यू दे देंगे और अगर कोई फिल्म या वेब सिरीज इनके आइडियोलोजी को सूट करती है तो इसे वो तुरंत masterpiece कह रहते हैं मतलब masterpiece इस शब्द की आजकल कोई कीमत ही नहीं रही है इन्हें जो film इनके ideology को suit करती है न तुरंत उसे ये साल की सबसे great film masterpiece वगेरा वगेरा groundbreaking और क्या कहते हैं वो history बदलने वाली Indian film history को बदलने वाली film इस प्रकार की शब्द देकर audience के सामने ये अपने ideology को suit करने वाली films को promote करते हैं और ये मैं केवल परमानू के बारे मैं नहीं कह रहा हूँ पिछले साल की सबसे बढ़िया film The Ghazi Attack देखिए इस film को किस प्रकार के reviews दिये गए हैं The Ghazi Attack को The Indian Express ने 1.5 और 5 स्टार्स दिये NDTV ने 2.5 और 5 स्टार्स दिये इसके अलावा News 18 ने इसे All in all The Ghazi Attack is Utterly Disappointing कहा है Utterly Disappointing The Ghazi Attack को मतलब यकीन नहीं होता The Ghazi Attack के लिए ऐसे शब्द यानि ठीक है आपको फिल्म पसंद नहीं आई तो average कह देजिए Utterly Disappointing Nationalistic Jungoism ये सब क्या होता है मतलब आपकी आइडेलोजी को कोई फिल्म सूट नहीं करती है अब The Ghazi Attack में बताया गया था कि उस समय के सरकार के दौरा किस प्रकार के हमारे सेना के हाथ बांद कर रखे जाते थे कैसी परिशानियों का उन्हें सामना करना पड़ता था इस प्रकार की बहुत सारी बातों को और इतनी ग्रेट फिल्म थी वो कि हमें हमारी पलके तक जपकाने की इच्छा नहीं होती इस प्रकार का thrill हम The Ghazi Attack में फिल करते हैं वही बात परमानू के बारे में भी हम कह सकते हैं किस प्रकार का proud हम फिल करते हैं परमानू देखते समय लेकिन इन लोगों ने अपनी personal ideology की वज़े से अपने personal विचारधारा की वज़े से वो hurt हो गए ये जो so-called intellectuals या फिर liberals होते हैं बहुत जल्दी hurt हो जाते हैं चोटी-चोटी बातों से hurt हो जाते हैं और इतना hurt हो करके वो तुरंत अपनी personal विचारधारा को अगर कोई film suit नहीं करते हैं तो तुरंत उसे utterly disappointing, nationalistic jungoism ऐसे शब देकर negative reviews दे देते हैं और इस प्रकार से audience को ये manipulate करते हैं और जो फिल्में इनकी ideology को suit कर दिये केवल उनको ही ये promote करते हैं अब इन सब को कितना निश्पक्ष मानना है ये मैं आप पर छोड़ता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी film या web series को review करते समय हमारी personal ideology को personal विचारदारा को side में रखकर उसे review करना चाहिए मैं खुद भी कोई film critic नहीं हो बस as a movie lover मैं अपने views या फिर reviews को आप सब दोस्तों के साथ में share करता हूँ लेकिन एक professional film critic नहीं होते हुए भी मैं बहुत साउधानी रखता हूँ कि किसी भी film के साथ अन्याय ना हो जितना हो सके इमानदारी से मैं उस film का review या फिर उस film के बारे में मेरे जो views है आपके साथ में में share करूँ और जितना हो सके मैं अपने आपको निश्पक्ष रखने की कोशिश करता हूँ अब जैसे sacred games का उधारन लीजिए अब यहाँ पर spoilers आने वाले हैं मैं आपको पहले ही बता देता हूँ अब यह web series मेरे ख्याल से बहुत ही weak crime thriller है मुंबई का सबसे बड़ा dawn गनेश गायतोंडे अब यह character किस से प्रेदित है यह मैं नहीं जानता हूँ लेकिन फिर भी चलो हम मान लेते हैं मुंबई का सबसे बड़ा dawn गनेश गायतोंडे 15 साल के बाद मुंबई में वापस आता है उसके वापस आने से ग्रुमंत्री, फिल्म इंडिस्ट्री, पुलिस डिपार्मेंट सब के सब हील जाते हैं इतना बड़ा dawn मुंबई में वापस आता है और एक पुलिस ओपिसर को फोन करके वो बताता है कि 25 दिन में मुंबई खतम होने वाली है सीधे खतम होने वाली है कई पर छोटे से टेरेर अटेक की वो बात नहीं कर रहा कई पर बॉम ब्लास्ट की वो बात नहीं कर रहा मुंबई खतम हो जाएगी इस प्रकार क्यों धंकी देता है Raw Officers, दो Raw Officers भी ये phone tap करके सुन लेते हैं ये बात यानि Police Department को पता चल गया Raw Officers को बता चल गया और सीधे Mumbai के सबसे बड़े Dawn से ये धंकी आती है, सीधे phone call के द्वारा फिर भी किसी के पेट का पानी ही नहीं हिलता है अब देखिए, हमारे देश में एक कोई छोटा सा इमेल भी आता है ना किसी आतंकवादी संगटना से एक छोटे से इमेल की मैं बात कर रहा हूँ उसी दिन तुरंत सारे के सारे न्यूज चैनल्स को वो न्यूज आ जाती है कि एक इमेल आया है गुरू मंत्री को या हमारे जो एजनसी से सीकुरिटी फोर्सी से उनके पास एक इमेल आया है टेरर एटेक का और कभी भी आतंकवादी एक हमला हो सकता है इस प्रकार के हमने कई बार खबरे सुनी है लेकिन आप इस वेब सिरीज में देखिए इतनी बड़ी बात कोई छोटे से इमेल की बात नहीं है एक बहुत बड़ा डॉन ये धमकी देता है खुद धमकी देता है फोन करके फिर भी ना ही मिडिया का इसमें कही पर भी इन्वॉल्मेंट दिखाया है ना ये बात मिडिया को पता चलती है और दुसरी बात केंदर सरकार का इसमें कोई रोल नहीं है IB, NSA, ATS कहां है सब इतनी सारी सेकुरिटी फोरसे से हमारे देश में कही पर भी कोई एक्टिव नहीं दिखाया गया इसके अलावा जो RAW को जिस प्रकार से इसमें दिखाया है वो सबसे बड़ा मजाक है किसी गली नुकड के डिटेक्टिव की तरह RAW को इसमें काम करते वे दिखाया है मतलब देखिए अब कुछ लोग इसे बाहर की कुछ वेब सेरीस के साथ में कंपेर कर रहे हैं सेक्रेट गेम्स को अगर वहाँ पर आप किसी भी Hollywood फिल्म को लीजिए या फिर उनकी वेब सेरीस को लीजिए वो देखिए CIA को या उनकी जो भी सेक्रेटी फोर्सेस होती है कुछ फिल में कुछ कालपनिक सेक्रेटी फोर्सेस भी दिखाई गई है उनको वो किस प्रकार से उनकी फिल्म्स में दिखाते हैं कितना स्ट्रॉंग दिखाते हैं क्योंकि वो अपने देश से प्यार करते हैं वो अपने देश की सेक्रेटी एजिएस को इस प्रकार से कमजोर नहीं दिखाते हैं लेकिन हमारे देश की सबसे बड़ी मतलब क्या कहूं मैं अब छोड़िये मैं नहीं बोलना चाता कुछ लोगों को अपने ही security agencies को इस प्रकार से वीग दिखने में या देखने में पता नहीं कैसे लोग accept कैसे ये देख सकते हैं मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगा क्या इस प्रकार से रौ काम करती है मतलब मजाग नहीं यार 190 देशों में Netflix पर इस series को release किया गया है और वो लोग हमारे देश उनके सामने हमारे देश की क्या तस्विर जाएगी वो रौ को क्या कैसे देखेंगे रौ को एक महिला ओपिसर अपने अपने तरीके से inquiry कर रही है इतनी बड़ी धंकी आने के बावजूद किसी दुसरे किसी security agencies का किंदर सरकार का या किसी का भी इसमें involvement नहीं है इतनी बड़ी धंकी आने के बावजूद भी किसी को कुछ पड़ी ही नहीं है हाला कि हमारे देश में एक email भी आता है न तो तुरंत उसी दिन शाम को हर चोराय पर हर नाके पर नाकाबंदी हो जाती है पूलिस तुरंत हर गाड़ी को तलाश करने लगती है कोई भी अगर आतेंकवादी घटना की कोई हमें email आता है या कोई धंकी आती है को तुरंत सब active हो जाते है कही पर दिखी ये बाते आपको सिक्रेट गेम्स में पता नहीं मुतलब कैसे लोग इस फिल्म को masterpiece और पता नहीं क्या क्या कह रहे है अगर सिक्रेट गेम्स masterpiece है तो फिर गैंक्सो पासेपूर को आप क्या कहेंगे यार कुछ तो आप क्या कहेंगे गैंक्सो पासेपूर को मेरे लिए गैंक्सो पासेपूर आज तक की सबसे बढ़िया crime thriller film है भारत में बनी हो क्यों मेरी परसंदीदा नहीं मैं उसे masterpiece कहूँगा गैंक्सो पासेपूर को और secret games हम किसलिए अच्छा कहें क्या उसमें बस कुछ गालिया दी गई है इसलिए भगवान शब्द के साथ L.U.N.D. ये शब्द जोड़ा गया है इसलिए हम कहें कि वावावावावा क्या creativity है क्या art है अगवान शब्द के साथ इन्होंने L.U.N.D. शब्द जोड़ दिया इसके लिए हम इसको अच्छा कहें क्या उसमें कुछ दो-तिन topless scenes है कुछ sex scenes है इसलिए हम उसे अच्छा कहें मुझे उससे कोई problem नहीं है गाली से या nude scenes से मैंने ultra sensor word के उपर एक video डाला है कि आप दिखाईए एस certificate आप दे रहे है तो theater में ये बाते दिखाईए मैंने खुद उसके उपर video बना है लेकिन उन nude scenes का उन गालीों का कुछ story में जगत होनी चाहिए ना उनकी वज़े से main plot के उपर कुछ असर हो रहा है क्या उस story के development में कुछ उसकी मदद मिल रही है characters के development में उसकी कुछ मदद मिल रही है नहीं बस जादातर filmों में controversy create करने के लिए audience को attract करने के लिए यह सब गालिया और scenes डाले जाते है main mood character development पर यह बात पर ध्यानी नहीं दिया जाता अगर आपको masterpiece देख रहा है ना crime thriller में pulp fiction देखिए चार stories आपस में एक साथ चल रही है चार characters है वो सभी characters उनके इन अलग-अलग stories के द्वारा एक single message director हमारे सामने रखते हैं ending में कि life हमें दो chance देती है second chance जरूर देती है और उस second chance के समय अगर आप सही रहा चुनते हैं तो फिर आगे क्या होता यह एक बहुत great message इन चार अलग-अलग characters और कहानियों के दोरा उसमें दिया गया है यह उसमें भी धेर सारी गालिया है violence है लेकिन उसे कहते हैं story कि वहाँ पर हमें वो story सोचने को मजबूर करें लेकिन secret games में धरम के नाम पर चलने वाले खेल के उपर उन्हें कटाक्ष किया है ठीक है बहुत अच्छी बात है लेकिन वो हमें series देखते समय है मैंने secret games को 4 out of 10 stars दिये इतने weak crime thriller होते हुए भी क्योंकि मैंने ही चाहता हूँ कि नवाजुन सिद्धिकी ने बहुत बढ़िया उसमें acting की है सैफली खान ने भी बहुत बढ़िया उन्होंने वहाँ पर performance दिया है और story की जो placing है जिस प्रकार से flashback और अभी के scenes को वहाँ पर place किया गया story में दिमाग लगाए बगेर भी अगर हम इस series को देखते हैं तो आकिर तक हमारा interest बना रहता है भले ही बीच में बहुत slow है कई सारे scenes की कोई जरूरत नहीं बिना मतलब का खीची हुई थी है फिर भी ending तक हमारा interest बना रहता है और ये जो थोड़े बहुत plus point है इसके लिए मैंने उसे 4 out of 10 stars दिये यूकि मैं नहीं चाहता था कि हमारे personal views की वज़े से किसी web series या film के साथ अन्याय हो और यही बात आप राजी के समय भी देख सकते हैं आप राजी का मेरा वीडियो देखिए मैंने जो points उसमें बताया है ना जितनी भी points मैंने बहुत सारे points राजी के review वाले वीडियो में मैंने बताया है उसमें से एक भी point आप ये जो professional critics है उनमें से किसी ने भी उसमें से एक भी point उनके review में बताया है क्या यह आप चेक करिए मतलब मैंने इतने सारे points राजे की review वाले वीडियो में बता है लेकिन किसी ने भी किसी भी critics के review में आप एक भी उस point का जिकर किया हुआ नहीं देखेंगे बस पाकिस्तान को लाला लेंड के तरह दिखाया है सबकुछ वहाँ पर बहुत अच्छा है पाकिस्तान को एक victim के तरह दिखाया गया है और जो सहमत खान जी का जो character है मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने जो कुर्बानी देश के लिए उनकी जो देश भक्ती है उसे ठीक तरीके से justify उसे न्याय नहीं दे पाई है यह film ऐसा परसनली मुझे लगता है और अच्छी तरीके से इस film को बनाया जा सकता था क्योंकि जिस प्रकार से वो पाकिस्तान में जाने के लिए अलग-अलग rooms में वहाँ जाती है जो उनके secret rooms में जाती है हर रोज बड़ी गाड़े लेकरके driver के साथ वो बहा जाती है पाकिस्तान के हर गली नुकड़ पर उसे मदद करने वाला वहाँ पर मिलता है यह सारी बाते हमें विश्वास नहीं होता है उस घर में जाने के बाद वो तुरंत भारत में message देने के लिए वहाँ पर setup भी करती है ठीक है हमें पता है यह एक book के उपर आधारित है लेकिन जरूरी नहीं ना कि book में जो बाते दिखाई गई है वो वैसे की वैसे ही film में दिखाई गई हो पूरी तरीके से उस book को न्याय दिया गया हो artistic license creative liberty के नाम पर बहुत सारे changes किये जाते हैं यह सब को पता है और सहमत खांजी ने जो कुर्बानी दी है उसे और अच्छी तरीके से दिखाना चाहिए था केवल पाकिस्तान को लाला लैंड की तरह दिखाया है रौ को बहुत निर्दई और निष्टूर दिखाया है इसलिए बहुत सारे critics ने बस इसकी अच्छी अच्छी बाते सब के सामने बताई है आप मेरा review देखिए रौ का, sorry, राजी का उसमें मैंने जो points बताया है वो points किसी भी critics ने नहीं बताये होंगे तो दोस्तों क्या ये मात्र संयोग है कि जो लोग परमानू और दगाजी अटेक को नेशनलिस्टिक जंगोई जर्म और अटरली डिसपोंटिंग कहकर 1.5 स्टार्स देते हैं वही लोग कई सारी कम्या होते हुए भी कई सारे minus points होते हुए भी उन्हें जो फिल्म अच्छी लगती है उनकी विचारधारों को जो फिल्म पसंद आती है उसे वो masterpiece कह देते हैं क्या ये किवल मात्र संयोग है दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल फिर से यही आता है कि अब आप किस पर विश्वास करेंगे तो मैं परसनल आपको यही कहूंगा कि आपको क्या लगता है ये सबसे ज़्यदा माइने रखता है आपको फिल्म केसी लगी ये सबसे ज़्यदा महतोपूरन है और आपको अगर रिव्यू देखना ही है तो जिस व्यक्ति के साथ आपकी टेस्ट मिलती हो जिस व्यक्ति के साथ आपके विचार मिलते हो उस पर आप यकिन करिये चाहे वो कोई भी हो और नहीं तो हमारे यहाँ पर कई सरे क्रिटिक्स ने जुड़वा 2 को भी 3 और 3.5 स्टार्स दिये थे और इमानदारी से रिव्यू देना सबसे ज़्यदा ज़रूरी क्यों है पता है क्योंकि हमारे देश में ऐसे लोग बहुत कम हैं जो बस मूवी लवर्स है और जीने हर प्रकार की फिल्म्स देखना पसंद है और केवल फिल्म्स देखना पसंद करते हैं इसलिए वो थेटर में जाकर के फिल्म्स देखते हैं ऐसे लोग बहुत कम हैं बहुत सारे लोग बस मूवीज देखना मतलब हो एक प्रकार से अपने किसी तेवहार को सेलिबरेट करने के लिए फैमिली के साथ बाहर निकलते हैं क्योंकि दो आया 3,000 रुपे खर्च करना टिकेट सी उपर फैमिली के साथ में ये आमाद एक मिडियल क्लास के व्यक्ति के लिए पॉसिबल नहीं होता है इसलिए इमानदारी से रिव्यू देना बहुत जरूरी होता है क्योंकि किसी का रिव्यू देखकर लोग अपने पैसे खर्च करके 2,000, 3,000, 4,000 क्योंकि बाहर जाएंगे तो क्यों टिकेट तो नहीं खरेंगे ना कुछ खाएंगे पीएंगे ट्रेवल के लिए जो पेट्रोल लगेगा बहुत सारा खर्चा होता है तो ये 3,000, 4,000 जो खर्च करता है हर एक फैमिली फिल्म देखते समय वो फ्री में नहीं आते हैं इसलिए इमानदारी से रिव्यू देना बहुत जरूर है क्योंकि लोग आपका रिव्यू देखकर फिल्म देखने के लिए जाने वाले हैं तो दोस्तों आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे अपने नीचे कमेंट में जरूर बताइए और अगर आपने भी देखक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए इए वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जे हिंद वंदे मातरम